हेलो फ्रेंड्स, मैं सोनम जैन, आप सभी देख रहे हैं S J Sonam S J Sonam channel पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज की कहानी है
एक सास ऐसी भी।
कहानी शुरू करने से पहले कर दीजिए चैनल को सब्सक्राइब, क्योंकि जब भी मैं लेकर आऊँ नई नई कहानियाँ तो आप सभी को पता चल सके। वीडियो को लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा, इससे मुझे मिलती है नई नई कहानियाँ लिखने के लिए प्रेरणा। तो चलिए कहानी शुरू करते हैं।
माधुरी की माँ माधुरी के पापा से कहती, अब तो हमें अपनी बेटी की शादी कर देनी चाहिए, उसकी शादी की उम्र हो गई है, आप कोई लड़का क्यों नहीं देखते? माधुरी के पापा कहते, तुम्हें क्या लगता है मुझे अपनी बेटी की चिंता नहीं है? मैंने तो अपने कुछ परिचित से कहकर रखा है, यदि उनकी नज़र में कोई अच्छा लड़का हो तो वह मुझे बताएं। तभी माधुरी के पिता का फ़ोन बजता, उनके दोस्त रमेश का था। वही कहते कि तुमने मुझसे कहा था ना कि तुम्हें अपनी बेटी के लिए अच्छा रिश्ता चाहिए। माधुरी के पिता, हाँ कोई लड़का है क्या तुम्हारी नज़र में? रमेश कहता, हाँ मेरी नज़र में एक लड़का है, उसका नाम रवि है। लड़का का एक अच्छा व्यापार है, बहुत पैसे वाले लोग हैं वह। हमारी बेटी माधुरी वहाँ पर बहुत खुश रहेगी। मेरे ख्याल से तुम्हें एक बार लड़के के परिवार वालों से मिल लेना चाहिए। माधुरी के पापा कहते, मैं तुम्हें कुछ समय बाद फ़ोन करता हूँ। रमेश, ठीक है, सोच समझ कर फ़ोन कर देना। माधुरी के पापा जब माधुरी की माँ से कहते तो वह कहती, आखिर मिलने में क्या बुराई है, एक बार लड़के का परिवार देख लेते हैं, यदि लड़का पसंद होगा तो हम अपनी बेटी की शादी तय कर देंगे। दूसरे दिन माधुरी के पिता रमेश के साथ रवि के घर जाते। रवि का घर देखने में बहुत बड़ा था और आलीशान भी था, जो भी उससे एक बार देखे तो देखता रह जाए। जब माधुरी के पिता रवि के घर गए तो रवि के माता-पिता ने उनका स्वागत सत्कार बहुत अच्छे से किया। घर देखकर ही पता चल रहा था कि रवि कितना पैसे वाला है और जिस तरह से वह माधुरी के पिता का स्वागत कर रहे थे वह सब देखकर तो उन्हें लग रहा था कि यह स्वभाव के भी बहुत अच्छे हैं। माधुरी के पिता को रवि और उसके माता-पिता का स्वभाव बहुत पसंद आता। वह सोचते, इतना पैसा होने के बाद भी इन्हें घमंड बिल्कुल भी नहीं है, मेरी बेटी सच में यहाँ पर बहुत खुश रहेगी। और वह रवि के माता-पिता से कहते, मुझे तो आपका परिवार बहुत पसंद आया, यदि आप भी हमारे घर पर आकर हमारी बेटी को देख लें तो हम भी रिश्ते की बात आगे बढ़ाएं। रवि के पिता कहते हैं, अभी मेरी माँ जी यहाँ पर नहीं है और हम उनसे पूछे बिना कोई काम नहीं करते, एक बार वह आ जाए तो हम आपके घर पर आपकी बेटी देखने जरूर आएंगे। माधुरी के पिता, अच्छा ठीक है, तो अब मुझे आज्ञा दीजिए, अब मुझे जाना होगा। घर जाकर माधुरी के पिता माधुरी की माँ से कहते हैं, मुझे तो रवि और उसका परिवार बहुत पसंद आया, इतना पैसा है उनके पास, फिर भी नाम मात्र का घमंड नहीं है।
उन्हें बहुत पैसे वाले हैं। यदि हमारी बेटी की शादी उस घर में हो गई तो हमारी बेटी तो राज करेगी। माधुरी की माँ कहती, जब सब कुछ अच्छा है तो आपने उन्हें घर पर क्यों नहीं बुलाया? माधुरी के पिता कहते, कहा था घर पर आने के लिए, लेकिन अभी उनकी माताजी घर पर नहीं थी, इसलिए उन्होंने कहा कि वह कुछ दिन बाद आएँगे। माधुरी की माँ, मुझे भी यह रिश्ता बहुत पसंद है, हम अपनी बेटी की शादी इसी घर में करेंगे। कुछ दिनों बाद रवि और उसके माता पिता और उसकी दादी और दीदी जीजाजी माधुरी को देखने उसके घर पर आते। वैसे सभी का स्वभाव बहुत अच्छा था, लेकिन रवि की दादी थोड़े पुराने विचारों वाली थी। रवि के परिवार को भी माधुरी बहुत पसंद आती। वह देखने में खूबसूरत और पढ़ी लिखी थी। एक ऐसी बहू वह भी अपने बेटे के लिए देख रहे थे। रवि के पिता कहते, हमें आपकी बेटी पसंद है। तभी रवि के जीजाजी कहते, जब दोनों ही परिवार को लड़का और लड़की पसंद है तो क्यों ना एक बार लड़का और लड़की भी आपस में मिले और वह भी अपनी राय देते। रवि और माधुरी छत पर जाकर आपस में बातें करते और नीचे रवि की दादी माधुरी के माता पिता से कहती, हमें आपकी बेटी पसंद है, लेकिन रिश्ता तय कर लेने के पहले हमें लेन देन की बात भी कर लेनी चाहिए। वह कहती, रवि मेरा एक ही पोता है तो मैं उसकी शादी बहुत धूमधाम से करना चाहती हूँ। मेरे पोते की शादी में किसी भी प्रकार की कोई कंजूसी नहीं होनी चाहिए। अभी हमने कुछ दिन पहले अपनी पोती की शादी की थी और उसकी शादी में कोई भी कमी होने नहीं दी थी। ऐसी ही आशा मैं रवि के ससुराल से करती हूँ कि वह मेरे पोते की शादी में कोई भी कमी ना रखें। रवि की दादी की बातें सुनकर माधुरी के माता पिता आपस में एक दूसरे को देखने रखते और सोच में पड़ जाते, क्योंकि वह समझ चुके थे कि उनका इशारा दहेज की तरफ है और वह भी कोई छोटा मोटा दहेज नहीं। यदि हम अपनी बेटी की शादी इस घर में करेंगे तो हमें अच्छा दहेज देना होगा, माधुरी के माता पिता सोच रहे थे। लेकिन रवि एक बहुत अच्छा लड़का है और उसके माता पिता भी बहुत अच्छे हैं। ऐसे रिश्ते बार बार नहीं मिलते। अब हम क्या करें, अब हम इन्हें क्या जवाब दें। तभी रवि के पिता कहते हैं, हम जानते हैं कि आप अपनी बेटी की शादी अपने हिसाब से करेंगे। हमसे भी हमारी बेटी की शादी में कोई दहेज नहीं मांगा गया था। हमसे जितना हुआ हमने वही किया। हमें भी अपने बेटे की शादी में कोई दहेज नहीं चाहिए। आप तो बस अपनी बेटी की विदाई की तैयारियाँ कीजिए। हमें तो एक ऐसी लड़की चाहिए जो हमारे घर परिवार में मिलजुल कर रह सके और वह सब गुण।
हमें आपकी बेटी में दिखते हैं। आप अपनी बेटी की शादी जिस तरीके से करना चाहते हैं उस तरीके से कीजिए, हमें कोई आपत्ति नहीं है। यदि आपको भी ये रिश्ता पसंद हो तो हम आगे बात बढ़ाएं। तभी रवि और माधुरी भी नीचे उतर कर आते। रवि के जीजाजी उन दोनों से पूछते, आप दोनों की क्या राय है? माधुरी मुस्कुराते हुए गर्दन नीचे कर लेती। रवि भी इशारों में हाँ कह देता। रवि के जीजाजी कहते, जब माधुरी और रवि दोनों ही राजी हैं तो अब हम क्या कर सकते हैं। अब तो पंडित जी को बुला ही लीजिए और शादी की तारीख पक्की कर दीजिए। शादी का मुहूर्त दो महीने बाद का निकला हुआ था। यह सुनकर माधुरी का छोटा भाई पूरे मोहल्ले में हल्ला कर देता कि मेरी दीदी की शादी है, अब मेरे जीजा जी आएंगे। माधुरी के पिता कहते, छोटू को तो देखो कितना खुश रख रहा है और हमारी माधुरी भी इस रिश्ते से बहुत खुश है। उसके चेहरे पर खुशी अलग ही झलक रही है। उसे भी रवि बहुत पसंद है। मुझे यकीन है कि मेरी बेटी वहाँ पर बहुत खुश रहेगी। लेकिन माधुरी की माँ कोई जवाब नहीं देती, वह कुछ सोच रही थी। तभी माधुरी के पिता उनसे कहते, तुम्हें क्या हुआ? मैं तुमसे कुछ बात कर रहा हूँ। माधुरी की माँ माधुरी के पिता से कहती, रवि और उसके माता पिता तो बहुत अच्छे हैं, लेकिन रवि की दादी तो बहुत लालची लगती हैं, कहीं हमारी बेटी को शादी के बाद कोई परेशानी ना हो। तभी माधुरी के पिता कहते हैं, पहले मुझे भी यही रखा, लेकिन तुमने देखा नहीं भाई साहब ने किस प्रकार अपनी माँ की बात रखते हुए यही कहा कि उन्हें दहेज नहीं चाहिए। जब उन्हें खुद दहेज नहीं चाहिए तो वह हमारी बेटी को दहेज के लिए परेशान क्यों करेंगे। मुझे नहीं लगता कि रवि और उसके परिवार में किसी को भी दहेज का लालच है। अब अम्मा जी थोड़ी पुराने विचारों वाली हैं, इसलिए वह दहेज की बात कर रही होंगी। हमें इस सब के बारे में नहीं सोचना चाहिए। माधुरी की माँ, आप सही कह रहे हैं। वहाँ रवि की दादी रवि के पिता से कहती, मेरी तो इस घर में कोई सुनता ही नहीं है। आखिर तुझे कहने की क्या ज़रूरत थी कि हमें दहेज नहीं चाहिए, अब ऐसे ही भेज देंगे वह अपनी बेटी को। रवि के पिता कहते, अम्मा आखिर हमें दहेज की ज़रूरत ही क्या है, हमें भगवान ने सब कुछ तो दिया है, हमारे पास कोई कमी थोड़ी ना है। हमें तो बस एक संस्कारी बहू चाहिए जो आपकी सेवा कर सके और इस घर के लोगों को अपना ही परिवार मानकर इस घर में रम जाए, वह खुश रहे और खुशियाँ ही बरसाए। रवि की दादी, चर चर बातें मत मार, मेरी तो तुझे सुनना ही कहाँ है। जब चार रिश्तेदारों में हमारी बेइज्जती होगी तब तुझे पता चलेगा कि यह बूढ़ी अम्मा सही कह रही थी। रवि के पिताजी कहते, उन चार रिश्तेदारों से मुझे कुछ भी लेना देना नहीं, मेरी बहू मेरे परिवार को अपनाए, बस मैं यही चाहता हूँ।
दोनों ही परिवारों में शादी की तैयारियां चल रही थी। माधुरी की दोस्त उसे चिढ़ाते हुए कहती, सासू माँ को ही संभालना बहुत बड़ी बात होती है और तेरी तो दादी सास भी है, अब तो तू दोनों ही सास की सेवा करते करते थक जाएगी। मैंने तो यह तक सुना है यदि ससुराल में गलती हो जाए तो सास बहुत सुनाती है। सच में ससुराल में यदि कोई भी बुरा होता है तो वह सास ही होती है। शादी के बाद सास बहू को चैन से जीने नहीं देती, इसलिए तू ना हर काम संभल कर करना अपनी ससुराल में, वरना तेरी सास तुझ पर गुस्सा होंगी। और सासों को तो बहाना ही चाहिए होता है अपनी बहू की गलती ढूंढने का। अपनी सहेलियों की ऐसी बातें सुनकर अब माधुरी भी घबराने लगी थी। दोनों ही परिवार शादी की तैयारी में जुट चुके थे। दोनों ही परिवार अपने अपने तरीकों से शादी की तैयारियां कर रहे थे। माधुरी के माता पिता अपनी बेटी की शादी में कोई भी कमी नहीं रखना चाहते थे, इसलिए वह दिल खोलकर खर्च कर रहे थे, जिससे ससुराल में उनकी बेटी पर कोई उंगली ना उठा सके। इसलिए उन्होंने अपनी लिमिट से ज़्यादा खर्च किया, जिससे कोई भी शिकायत का मौका ना मिले। लेकिन माधुरी के माता पिता चाहे जितना खर्च कर लेते, रवि की दादी को खुश रखना आसान बात नहीं थी, उन्हें तो कमी निकालनी ही थी। समय निकलता गया और आज रवि और माधुरी की शादी का दिन भी आ गया। माधुरी के पिता दरवाजे पर खड़े हुए थे बारात का स्वागत करने के लिए। उन्होंने अपनी तरफ से पूरी तैयारियां की थी, लेकिन बारात में आए हुए हर व्यक्ति को कोई ना कोई कमी लग रही थी, जो शायद हर शादी में होता है। थोड़ी देर में शादी संपन्न हो जाती। अपनी बेटी की विदाई करते वक्त माधुरी के पिता रवि के पिता से कहते, हमने तो पूरी कोशिश की थी कि शादी में कोई कमी ना हो, फिर भी यदि आपको कोई कमी लगी हो तो हमें क्षमा करना। रवि के पिता मुस्कुराते हुए कहते, हमने तो आज से पहले इतनी अच्छी शादी ही नहीं देखी भाई साहब। यह सुनकर माधुरी के माता पिता को अच्छा लगता। माधुरी के पिता खुश थे कि उन्होंने अपनी बेटी के लिए एक बहुत अच्छा घर देखा, लेकिन रवि की दादी इस शादी से बिल्कुल भी खुश नहीं थी और वह तो मौका ढूंढती माधुरी को कम दहेज आने के कारण ताना देने का। इस तरह समय निकलता गया गया और माधुरी का शादी के बाद पहला सावन आने वाला था। तभी रवि की दादी रवि से कहती, तेरी बहन का शादी के बाद पहला सावन है, तूने कोई उपहार खरीदे उसके ससुराल भेजने के लिए या नहीं? हम अपनी बेटी को कभी भी कुछ देने में कोई कंजूसी नहीं करते, दूसरे करते हैं तो क्या करें? अब दूसरे भेजें या ना भेजें, हम तो भेजेंगे ही ना अपनी बेटी के ससुराल में उपहार। अब दूसरों को तो याद होगा नहीं कि शादी के बाद बेटी का पहला सावन होता है तो उनके मायके से ससुराल में राखी भेजी जाती है, लेकिन हमें तो अच्छे से याद है कि हमें अपनी बेटी के घर राखी भेजनी है। तो महंगे से तोहफे ले लेना, कोई सस्ते मस्ते लेकर मत आना, आखिर बेटी की इज्जत का सवाल है, हम तो अपनी बेटी की इज्जत रखेंगे ही ना।
हाँ पता है कि मेरी पोती के ससुराल वाले हमसे कुछ नहीं मांगेंगे, लेकिन हमारा तो फ़र्ज बनता है अपनी बेटी के ससुराल महंगे उपहार भेजने का। आखिर उसका शादी के बाद पहला सावन जो है, हम भी कहाँ किसी से कुछ मांगने वाले। और मांगेंगे नहीं तो दूसरे अपने मन से देंगे नहीं, और मैंने कुछ कह भी दिया तो मुझे ही चार सुनना देंगे, लेकिन हम तो अपनी बेटी को भेजेंगे या नहीं। आज दुकान से आते वक्त महंगे महंगे सामान लेकर आना, तेरी बहन के ससुराल राखी भेजना है, तेरी बहन की शादी के बाद पहली राखी है, और हम तो त्योहार। यह सुनकर माधुरी को गुस्सा आ जाता और उसका मन होता कि वह अपनी दादी सास से कहते, दादी जी राखी का त्यौहार का मतलब यह होता है कि बहन अपने भाई को एक रक्षा सूत्र बांधे जिससे उसकी रक्षा होती रहे और भाई अपनी बहन। लेकिन आप जैसे लोगों ने इसका अर्थ बदल दिया। आपके लिए तो कोई भी त्यौहार आ जाए आपको तो बहू के मायके से दहेज चाहिए। बहू का मायका कोई दहेज देने वाली मशीन है क्या, दहेज देते ही रहें। उसने सोच लिया था कि अब एक और शब्द आज। लेकिन दादी सास कहाँ शांत होने वाली थी, वह तो कहती ही जा रही थी। तभी माँ बताना ही भूल गए कि माधुरी के मायके वालों ने हमारे खाते में पैसे जमा कर दिए हैं। उन्होंने कहा कि हमें तो पता नहीं कि आप लोगों को हमारे दिए हुए तोहफे पसंद आएंगे या नहीं, इसलिए हम पैसे दे देते हैं, आप अपने मन का खरीद लेना, हम कल ही बाजार जाकर खरीद लेंगे। माधुरी की दादी सास कहती, फिर तुझे कब याद आता, जब राखी निकल जाती तब कल ही जाकर बहू की राखी खरीद लेना। माधुरी की सास जी अम्मा जी कहती और वहाँ से जाते हुए अपनी बहू को भी रसोई में ले जाती। कहती, माधुरी चलो रसोई में जाकर पहले रसोई का काम निपटा लेते हैं। माधुरी अपनी सास से कहती, आपने दादी सास से झूठ क्यों? कैसा झूठ? माधुरी की सास ने कहा, माधुरी मुझे पता है मम्मी पापा ने कोई भी कल ही माँ का फ़ोन आया था और उन्होंने कहा था कि पापा की इस महीने की पूरी पेंशन मेरे छोटे भाई की फ़ीस में लग गई। अब उनके पास इतने पैसे नहीं हैं कि वह मेरी राखी भेज सकें। हाँ, उन्होंने यह कहा था कि एक दो दिन में कहीं से इंतज़ाम कर कर भेज देंगे। फिर आपने दादी सास से झूठ क्यों कहा कि माँ ने पैसे भेज दिए? माधुरी की सास कहती, झूठ कहाँ कहा, तेरी मायके वाली माँ ने अभी राखी नहीं भेजी तो क्या हुआ, तेरी ससुराल वाली माँ।
जब हम तेरी ननद और अपनी माँ से कह देना फ़ोन करके, उन्हें राखी भेजने की कोई ज़रूरत नहीं, बस तेरा छोटा भाई आ जाए, वही तुझसे राखी बंधवा रे। हो गया राखी का त्यौहार। वैसे भी राखी का त्यौहार भाई बहन का त्यौहार होता है। बहन अपने भाई को राखी के रूप में रक्षा सूत्र बांधती है जिससे उसकी रक्षा होती रहे, और भाई अपनी बहन की रक्षा करने का वादा करता है। ससुराल में सामान देने का कोई भी रिवाज नहीं है। भाई तो हम माधुरी सोच रही थी, एक ही घर में दो सास के रूप देखने को मिल गए। एक मेरी दादी सास है जो अपनी बहू को बात बात पर ताने देने से नहीं छोड़ती, और दूसरी तरफ मेरी सास है जो अपनी बहू को अपनी बेटी मानती हैं। मेरी हर गलती पर वह मुझे सुनाती नहीं है, मुझे समझाती हैं और हमेशा मेरा पक्ष लेती हैं। एक ऐसी सास सबको दे भगवान। यदि ये कहानी आप सभी को पसंद आई हो तो अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ शेयर कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thanks for watching.